हलो फ्रैंट साम हरीश डेमला फ्रम एक्रिट फ़र्चुन अस्टोलोजी दोस्तों आज हम बात करेंगे केतु देव की करक-लगं के चतूर्थ भाव की प्लेस्मेंट प्लेसूप के इिस बारेमें हम बात करेंगे। दोस्तों Cancer Ascendant में normally केतू एक कारक प्लानेट की तरह काम नहीं करता तो इस वज़ा से केतू के यहाँ फल लेना बहुत मुश्किल हो जाता है लेकिन फिर भी केतू जिस राशी में बैठता है उस राशी पती से केतू देव की किस तरीके से compatibility है या उससे किस तरीके से उसके संबंध है उस पे भी बहुत नेवर करता है और केतु देव या राहु देव जहां भी बैठे होते हैं उनके राशी पती अगर बहुत अच्छे बैठे हों तो इनके कुछ फल हमें बहुत अच्छे भी मिलते हैं और दूसरा ये जिस नक्षत्र में बैठ जाते हैं उस नक्षत्र के लॉड की प्लेस्मेंट भी देखना बहुत ही जरूरी है यानि के लॉड की प्लेस्मेंट से भी हमें ये पता लगता है कि ये फल हमें किस रूट से मिलेंगे क्या ये अच्छे होंगे या बुरे होंगे या प्राब्लम्स रहेंगे या स्ट्रेट अवे हमें इसके अच्छे फल मिलेंगे तो आपको इन दोनों चीजों को देखना बहुत जरूरी है जब भी आप राहू या केतू के फलों की समिक्षा करते हैं या उनके परिणामों को एनलाइज करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर करक लगन में चोथे घर में शुक्रदेव की मूल त्रिकोन राशी है और शुक्रदेव केतू देव के गुरू ही आप समझ सकते हो देत गुरू है शुक्रदेव केतू एक देत प्लानेट यानि छाया ग्रह है लेकिन गणना तो उसकी देत्यों में ही होती है राहू के भी तो शुक्र देव की राशी में नॉर्मली रावो और केतु बहुत ज़्यादा बुरे फल नहीं बद दे पाते हैं लेकिन फिर भी शुक्र देव की प्लेस्मेंट देखनी पड़ेगी और चोथे घर का प्रभाब देखना पड़ेगा और यहां पर केतु किस नक्षत्र में बैठे हैं उस नक्षत्र की प्लेस्मेंट भी जरूर देखनी पड़ेगी तब ही हम किसी प्रेणाम पे पहुंचेंगे नहीं तो यहां पर केतु देव के चोथे घर में बहुत अच्छे फल भी मिल सकते हैं और बहुत बुरे भी मिल सकते हैं दुनोत्रा की यहां पर प्रेणाम मिलते हैं और आपको अगर दस चार्ट्स एनलाइज करो जहां पर केतु की सेम प्लेस्मेंट है आपको दसों चार्ट में अलग फल मिलेंगे उसका रीजन यह ही है कि केतु की डिग्री क्या है बलाबल कितनी है किस नक्षत्र में बेठे हुआ है नक्षत्र का लौड का staircase हुआ है और जो राशी पती है यानि कि शुक्र दे वो काँ बैठे हुआ है तो इन सब की प्लेस्मेंट्स देखके फिर केतू पर किसकी दृष्टी है कोई ऊस पर दृष्टी अच्छी है या बुरी है तो ये सब चीजें हमें जुरूर देखने पड़ेंगी और केतू के साथ किसी planet की conjunction तो नहीं है केतु के साथ प्लानेट्स की कंजंग्शन ज्यारत अच्छी नहीं मानी जाती है और पर्टिकुलर्ली मून और सन की तो भूत ही पुरी मानी जाती है क्योंकि केतु देव इन दोनों प्लानेट्स के बिटर एनिमी है तो आएए दोस्तो हम बात करते हैं केतु देव यहां प्लानेट्स केतु देव का घर है और बहुत ही ऑस्पीशेज घर है फुल फिमोशन जैंफ फुल फ लग्जरी जैफ फुल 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 फ लव है तो केतु देव एक सेपरेटिव अनर्जी केतु जहां भी बैठते हैं उस घर का सिगनिफिकेंस हमारे से दूर हो जाता है उ हमारे लाइफ में कम रहेगा नियूरिश्मेंट कम रहेगा यह जनरल रिजल्ट्स है अभी हम उन चीज़ों पर नहीं आए कि शुकर देव कहां बैठे हुआ है या नक्षत्र का लॉड कहां बैठा हुआ है उस पर हम अभी जंप करेंगे अभी तो हम जनरल चीज़ें बता बहुत मुश्किल आएगी आप अपनी जहां जहां आपका जनम हुआ है उस शहर में रहना आपके लिए मुश्किल है आप बड़े होके जैसे ही इंडिपेंट होते हो आप कहीं दूसरी जगह मूग कर जाओगे हो सकता है आप स्टूडेंट लाइफ में दूसरी जगह टाइप जो एजुकेशन है सेकंडरी एजुकेशन कह सकते हो इसको इसमें थोड़ी बहुत डैफिशनसी रहेंगी अगर ये एजुकेशन के सिग्निफिकेंस में आप करोगे तो बहुत अच्छी रहेंगी जनी कि अगर आप ये एजुकेशन किसी मेडिकल प्रोफेशन में करते हो तो बहुत अच्छी रहेगी दवाईयों के काम में करते हो तो बहुत अच्छी रहेगी लेकिन आप नॉर्मल कोई कोर्स करते हो तो यहां पर आपको थोड़े से प्राब्लम्स आएंगी प्रुपर्टी या लैंड से रिलेटेड मैटर्स में भी यहां पर आपको प्रेशानिया जहिलनी पड़ेंगी और वीकल्स यानि के जो आपकी गारी का सुख है वो भी कम मिलेगा कन्विनियंसी भी कम मिलेंगी और आप में भटकाव ज्यादा रहेगा आप थोड़े से डिप्रेसिव थौट्स वाले इंसान होगे क्योंकि यह हमारे दिल का घर है और यहां पर केतु जो है हमें कहीं न कहीं illusion देता है fickle mindedness देता है depression देता है negativity देता है तो आप कहीं न कहीं depressive हो सकते हैं negative हो सकते हैं थोड़ा सा केतु का प्रभाव आपके मन पे जरूर रहेगा यहां पर आप इना अंदर से अकेले फील करेंगे solitude की feeling ज़्यादा होगी loneliness और ultimately आप अपनी motherland से या mother से या birthplace से दूर हो जाएंगे आप कितना दूर जाएंगे वो different planets की placement बताएंगे विदेश में भी जा सकते हैं तो कि यह placement आपको foreign country की placement भी दे सकती है लेकिन वो तभी दे सकते है जब आपका कोई दूसरा योग भी विदेश की settlement का हो सिरफ यह केतु का यहां बैठना विदेश की settlement assure नहीं करता यह आपको बस घर से दूर ले जाने की assurance देता है कि आप घर से दूर रहेंगे यदि आप घर में रहे गए तो problems रहेंगी घर में आपकी growth में, उन्नती में, तरक्की में professional success में यह बाधा बनेगा इसलिए आपको जो भी काम करें आप घर से दूर करें और मन उचाट रहेगा आप secretive रहेंगे आपके मन में कई तरह की उलजने रहेंगी fickle minded रहेंगे आपकी emotions में starvation रहेगी आपकी मदर की तबीयत थोड़ी खराब रह सकती है आपके जनम के बाद आपकी मदर चार-पांच साल के अंदर कुछ नो कुछ उनकी health में विकार आएगा health में problems आएगी आपकी मदर एक spiritual lady हो सकती है आपकी मदर उसे आपकी किसी ना पूछे या उनकी परवाना करें है तो यह सारी चीजह यहां बैठा हुआ के तुदेगा है अब आप दोस्तों यहां और से बैठे हुए के द्रिष्ट्रिश्टी जो है कि कहां पड़ेगी यहां बैठे हुए केतु की दृष्टी सबसे पहली दृष्टी उसके आठवे घर पर पड़ेगी तो आठवे घर की अबस्टेकल्स यह आपको एक सीक्रेटिव एटिचूट दे देगा आपकी रिसर्च में ज्यादा इंट्रेस्ट रहेगा आपकी रिसर्च और डवलोप्मेंट में अगर आप काम करते हैं तो ज्यादा सेक्सस मिलने के चांसे हैं थैडिकल प्रोफेशन में ज्यावा सक्काइस मिल सकती है आपकी दवाईयों के काम में दवाइआ मिल सकती है डॉक्तर मैं जा सकते हैं या किसी ऐसे जासकते हैं जहां पर है इस आपमे ज़ीजिटी आगे लेकिन गान पर है कि है रही है किन means with by आपके और आप हाूस में अग्रसिव है तो यहां कभी कभी हम यह एक्सिदेंट्स की भावना भी एक्सिदेंट्स की रिजल्ट्स भी दे देता है जब इसकी एट्थ हाउस पे द्रिश्टी होती है अगर एट्थ हाउस में केतु का कोई अनिमी बैठा हुआ तो डिफिनेटली यह एक्सिदेंट्स की योग भी बनाएगा यानिके मंगल बैठ जाए यानिके सूर्य बैठ जाए यानिके चंद्रमा बैठ जाए तो कहीं ना कहीं फिजिकल आक्सिडेंट्स भी ये प्लेस्मेंट दे देती हैं और इसकी साथवें दृष्टी पड़ेगी दसमें घर पे दसमें घर वहा रहुदेव बैठ हुए रहुदेव अकले है तो कोई दिकत actions नहीं है अगर रहुदेव के साथ कोई enemy planet बैठा हुआ है तो रहु भि उससे मारेगा केटु भी मारेगख तो ऑफट हो जाएगा उस planet के रिजर्ट्स भी हमें कम मिलेंगे और इसकी जो रिजर्ट्स कम मिलेंगे तो दस्मघर अगर कोई और बात हैं अगर शुक्र देव बैठे हूँ है जो केत्व के मित्र है बुद्ध देव बैठे हूँ है जो केतु के मित्र है तो यहां कोई प्रेशानी नहीं है गुरु देव भी अगर बैठे हुए तब भी कोई प्रेशानी नहीं है केतु की नाइथ आसपैट पडेगी बारवन घर पे बारवन घर मोख्ष का है तो यहाँ पर इनक्लाएंट आदमी रहे तोड़ा सुप्रिच्वालाटी में भी इनक्लाइट रहीगा और के तूथ मोख्ष का करा की आठवेंगर की द्रिश्टी और बारेंगर की द्रिश्टी दोनों इनसान को एक सुप्रीचॉळटी ची फिलिंग भी देतुज आद्मी प्रेशनियों के बाद एक spiritual band of mind आएगा charity में जाएगा कुछ किसी philosophy पे जोड़ेगा कुछ travels करेगा लंबी journeys में भी जा सकता है foreign की settlement में भी जा सकता है foreign country भी घूम सकता है यानि कि वो कहीं न कहीं मोक्ष की तलाश में भी जरूर जाएगा चाहिए वो later age में जाएगा अब दोस्तों देखते हैं कि केतू यहां पर शुक्र टाश में अगर शुक्र different houses में बैठ जाए या केतू जिस नक्षत्र में बैठे हुआ है उस नक्षत्र का लोड़ यानि यह तीन नक्षत्र मिलते हैं पहला चित्रा नक्षत्र है मंगल देव का जो की auspicious हैं इस लगन में और दूसरा नक्षत्र है यहां राहू का जो inauspicious हैं लेकिन राहू की placement तो में पता है दस्वे घर में और तीसरा नक्षत्र है विशाखा गुरुदेव का वो भी auspicious हैं राहू देव दस्वे घर में नॉर्मली अच्छा काम करते हैं लेकिन यहां पर दस्वे घर में एक नंबर राशी है जो थोड़ी सी मंगल की राशी है राहू देव का एनिमी है मार्स थोड़ा सा एग्रेशन रहता है यहां पर दस्वे घर में थोड़ी सी प्राब्लम्स भ अब देखिए यहां पर शुक्रदेव की प्लेस्मेंट कहा है पहला हम शुक्र को ही डिसकस कर लेते हैं शुक्रदेव की प्लेस्मेंट अगर इस चार्ट में आपकी बहुत अच्छी है और नक्षत्र के लौट की प्लेस्मेंट भी बहुत अच्छी है तो यह केतु आपको कि जैसे मानलिया शुक्र देव की प्लेस्मेट बारवें घर में आ जाए और मंगल देव की प्लेस्मेट में भारवें घर में आ जाए या लगन में आ या दूसरे घर में आ जाए लगन में बेशब मंगल देव नीच के हो जाएंगे लेकिन फिर भी पांचमें घर का स्वामी जब लगन में बैठ जाता है तो कुछ auspicious results भी बहुत देता है जरूर देता है दसमें घर का स्वामी भी है मंगल अब देखिए मंगल की placement यानि के यदि केतू चित्रा नक्षत्र में हैं जिसके दो चरण मिलते हैं या तीसरा और चोथा चरण इस भाव में साथ नंबर राशी में इस राशी में कहना चाहिए वहाँ पर अगर मंगल देव की placement और शुक्र की placement दोनों ही अच्छी आ जाए तो हमें अच्छे results मिलेंगे लेकिन दोनों की placements जहां आएंगी उस भाव से related भी अच्छे results मिल सकते हैं यानि कि अगर शुक्र देव बारवे में चले जाए तो foreign country की settlement sure है और मंगल कहीं नाइध house में आ जाए मंगल international travels के house में आ जाए शुक्र देव डिस्पोजिटर बारवे घर में आ जाए तो इंसान international travels में भी रहेगा विदेश में भी यात्रा करेगा तो इस तरीके से dots को connect करके हमने फल निकालने हैं अगर शुक्र देव की placement second house में आ जाए तो इंसान को मदरली property को inheritance inherit करेगा उसे मदर से सुख मिलेगा property का अगर नक्षत्रगा लौट छटे में आ जाए तो court case को face करके सुख मिलेगा disputes को face करके सुख मिलेगा मंगल अगर नीश का बैठ जाए तो भाईयों से disputes रहेंगे लेकिन property मिलेगी क्योंकि शुक्र देव second house में बैठे हुए शुक्र देव लगन में आ जाए तो यहां चोथे घर का सुख मिलेगा गाड़ियों का सुख मिलेगा गाड़ियों का सुख तो मिलेगा लेकिन उस सुख में आप अनंदित नहीं रहोगे आपकी satisfaction में कमी रहेगी क्योंकि केतु चोथे घर का सुख आपको भोगने नहीं देगा कुछ नहीं कुछ आप detached feel करोगे उस सकती है अगर लगन में शुक्र देव बैठ जाए शुक्र तो गाड़ियों का कारा की है कि मंगल की प्लेस्मेंट अगर एक्षॉल्टेट साइन में आ जाए यानिके सात्वे घर में ऊजाए तो प्रूपर्टी का भर्मार्षू मिलेगा और अगर केतू मंगल के नक शत्र में है तो आपको बास प्रूपर्टी बहुत हो सकते हैं प्रोपर्टी अगर मंगल exalted है साफवे घर में है बिजनिस के घर में है और इधर से केतु मंगल के इनक्षत्र में है तो यानि के केतु आपको properties का काम करवा सकता है या आप किसी भी profession में हो property की investment से आपको फायदे होंगे और शुक्र भी अच्छा बैठा हो धनभाव में बैठ जाए अगर शुक्र चोथे घर में केतु से थोड़ा दूर बैठ जाए तब भी auspicious है दस डिग्री से ज्यादा distance में बैठ जाए तो भी auspicious है शुक्र देव अगर दस्वे घर में बैठ जाए राहू के साथ और के तु मंगल के नक्षत्र में और मंगल आपके दूसरे घर में आजाए तो भी property मैटर से आपको बहुत सुख मिलेगा अगर मंगल छटे घर में आ जाए और मूला नक्षत्र में आ जाए तो यहाँ properties के मैटर्स में बड़े नुक्सान हो जाएंगे प्रोपर्टी आपकी बिखने की कगार पर रहेगी प्रोपर्टी में लून्स बहुत हो सकते हैं या प्रोपर्टी जब भी आप लोग है आपको फलेगी नहीं एक तो मूला नक्षत्र खराब है दूसरा केतु का है तीसरा चटा घर खराब है ऐसे ही मंगल अगर बार्वे घर में अरद्रा नक्षत्र में आ जाए तो भी प्रोपर्टी मेटर्स में आपको बड़े नुक्सान हो सकते हैं और कोई प्रोपर्टी आपकी हाथ से भी निकल सकती है तो आपने ये तीन प्लानेट्स के खेल को देखना ये कहां बैठे हुए हैं और किस तरहिके से आपकी लाइफ में ये अच्छे और बुरे फल दे रहे हैं आठवे घर में अगर शुक्र बैठ जाए और के तु चोथे घर में है तो यह आपको सीक्रेट रिलेशन्शिप में ले जाएगा शुक्र बार्वे घर में चला जाए के तु चोथे घर में और मंगल भी बार्मघर में चला जाया तो यह आपको एडिक्शन में ले जा सकता है नशे में ले जा सकता है क्योंकि बार्मघरीनी चीजों का है या फिर फॉर्ण गंट्रे में भी ले जा सकता है क्योंकि केतु ने आपको बुरे अच्छे दोनों फल दे सकता है डिपेंडिंग उन दी प्लेस्मेंट ऑफ राशी लॉड यानिके वीनस और नक्षत्रा लॉड यानिके जिसमें केतु बैठा हुआ है उस नक्षत्र का लॉड बस आप इन दोनों को स्टेडी करते रही है और क केतु के फल लिखते रही है तो यह नहीं कि सबसे पहले शुक्र की प्लेस्मेंट देखिए उसके बाद नक्षत्र के लॉड अगर यहां पर नक्षत्र का लॉड स्वाती है तो यहां केतु राहु के फल देगा राहु बना बल हो जाएगा यानि कि चोथे घर में भी नो डॉड यह नॉट नौर्मली यह जू प्लेनेंट्स वाहु के अच्छे फल नहीं देते लेकिन अगर राशी लॉड संभला हुआ है और स्ट्रॉंग है और पावर्फुल है यानि कि अगर वो ग्यार्वे धर में राशी लॉड आ गया तो फिर प्रोफेशनल आपको अरीना में या प्रोफेशनल लाइफ में आपको बड़े गेंज दिलवा सकता है अगर राशी लॉड लगन में ही चला गया दूसरे घर में चला गया अपनी नक्षत्र में चला गया तो बहुत अच्छा हो जाएगा और अब राखु की प्लेस्मेंट तो चेंज हो नहीं सकती वो तो दस्वें घर में रहेगी लेकिन उस केस में हमें सिर्फ शुक्र को देखना पड़ेगा और तीसरा यां नक्षत्र मिलता है जिसके तीन चरण मिलते है विशाखा नक्षत्र का लूर्ड है जूपिटर तो जूपिटर की प्लेस्मेंट आपको ये डिसाइड करेगी कि यहां केतु देव आपको बलेस करने करें यह प्रॉब्लम्स देंगे यहां पर नॉर्मल प्रॉब्लम्स तो आपको रहेंगी रहेंगी उससे नहीं आप बच सकते लेकिन अगर राशी लौट बढ़िया है नक्षत्र का लौट बढ़िया है तो यह प्रॉब्लम्स डाल्यूट हो जाएंगे और अच्छे फल आप महसूस करेंगे क्यूंकि केतु देव शुकर कि राशी में और शुकर सकतु देव की मित्रता हमें यूं कहना चाहिए लेकिन फिर भी छोते घर से कुछ ना कुछ डफिशेंस आपको ज़रूर होंगी कुछ ना कुछ मन आपका उचाठ ज़रूर रहेगा अफिकल माइडिट ने रहेंगे इस लेने में problems रहेंगी कुछ motherland से problem रहेंगी मतर से भी कुछ मिसंडरस्टेंड़िंग्स रहेंगी आपकी तबीयत खराब रहेंगी यह वाली जनरल चीजें तो रहेंगी लेकिन क्या आपके दूसरे एरियाज में ये केतू अच्छे फल देगा उसके लिए दूसरी चीज़ें देखिए अगर गुरुदेव अपनी राशी में बैठे हुए 11 घर में तो बहुत ही ऑस्पिशियस हो जाएगा और केतू यहां विशा का नक्षत्र में है तो यह नहीं के आपको बहुत की तरफ ले जाएंगे और बड़ा ज्यानी बना देंगे आप अच्छे वक्ता हो सकते हैं अच्छे इंसान हो सकते हैं क्योंकि यहां गुरु एक्साल्टिड हो गया केतू चोते घर में चोता घर मारे मन का है मन में मोक्ष का कारक बैठ गया अगर गुरुदेव सेकंड वह उनका अपना कारक भाव है और केतु देव चोते में आगए तो प्रपर्टी मैटर से आपको बहुत बड़ी वेल्थ कर दे सकते हैं और इनहरेटेंस भी दे सकते हैं आठवे घर में भी दृष्टी इनहरेटेंस का योग भी बना सकती है तो दोस्तों इस तरीके से आप डॉट्स को कनेक्ट करके फल निकाल सकते हैं अपने आप ही निकाल सकते हैं इस वेरीजी थोड़ा सा आपको इन्वाल होना पड़ेगा डीप डेफ में जाना पड़ेगा तो फ्रेंट्स इस ऐल फदर डेव उमीद करता हूं आप बहुत ही अंदर तक इस प्लीशमेंट को जान गए होंगे, if you are liking our videos, please try to subscribe our channel, in present times we see, कि हमारे 75% viewers हमारे subscriber नहीं है, तो कहीं न कहीं, यह जो है हमें थोड़ा सा हमारे लिए painful है कि हमारे 75% viewers हमारे subscriber नहीं है, only 45% subscribers है, तो अगर आप भी ऐसे हैं, कि हमारे viewer भी है और subscribe भी नहीं किया, तो this is a one second job, just subscribe our channel and get the benefits of all our videos, thank you very much, take care of yourself and your family, we'll see you soon, goodbye.